फ्रेंड्स, अगर आप सुबह की भाग दौड़ में कम तेल का कुछ चटपटा और हेल्दी नाश्ता खाना चाहते हैं और समझ नहीं आ रहा है कि क्या बनाएं, रोज़ के एक जैसे नाश्ते से आप बोर हो चुके हैं, तो कोई बात नहीं है, आज हम बनाएंगे एकदम एक नया नाश्ता। तो चलिए फटाफट इस नाश्ते को बनाना शुरू करते हैं। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए हम यहाँ पर आधा कप सूजी लेंगे। सूजी आप मोटी बारीक कोई सी भी ले सकते हैं और इसमें हम आधा कप गर्म पानी डालेंगे। गर्म पानी डालने से सूजी जल्दी से फूल जाएगी। अगर आपके पास समय है तो आप नॉर्मल पानी डाल करके आप इसे 15 से 20 मिनट के लिए सूजी को रेस्ट पर रख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसको अच्छे से मिला लिया है। इसको ढककर हम 5 मिनट रेस्ट पर रखेंगे ताकि सूजी अच्छे से फूल जाए। तो यहाँ पर देखिए 5 मिनट हो गए हैं, सूजी भी अच्छे से फूल गई है। सूजी को हम थोड़ा सा हम मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसको मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम एक कप बेसन डालेंगे। तो यहाँ पर हमने एक कप बेसन डाला है, तो इसमें हम एक कप पानी डालेंगे। ये गर्म पानी है, आप चाहें तो रूम टेम्परेचर का पानी भी डाल सकते हैं, लेकिन गर्म पानी डालने से हमारा बैटर जो है जल्दी से फूल जाता है, इसलिए मैंने यहाँ पर गर्म पानी डाला है। तो पानी आपको एक साथ ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके डालना है, नहीं तो बेसन में गुठली पड़ जाएगी। तो यहाँ पर हम ज़रूरत के हिसाब से इसमें पानी डाल करके इसको अच्छे से मिला लेंगे। तो अभी मैं आपको लास्ट में इसकी फाइनल कंसिस्टेंसी दिखा दूंगी कि आपको इसको कितना गाढ़ा रखना है और कितना पानी का यूज मुझे इसमें हुआ है। तो यहाँ पर मैंने टोटल एक कप पानी पूरा डाल दिया है। इसको अच्छे से हम मिला लेंगे। यहाँ पर मुझे ये काफ़ी अभी गाढ़ा लग रहा है, तो इसमें हम थोड़ा सा पानी हम और डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने ये एक कप पानी और लिया है, तो थोड़ा सा पानी मैंने इसमें डाल दिया है। इसको अच्छे से हम मिला लेंगे। अभी मैं आपको लास्ट में बता दूंगी कि आपको इसमें कितना पानी लगेगा। तो यहाँ पर देखिए बैटर की कंसिस्टेंसी आपको इतनी पतली रखनी है, ना ही ज़्यादा पानी जैसा पतला रखना है और ना ही ज़्यादा गाढ़ा रखना है। गाढ़ा बैटर बनाने में मुझे यहाँ पर डेढ़ कप पानी लग गया है और आधा कप पानी हमने पहले डाला था सूजी भिगाते वक्त, यानी टोटल आपको दो कप पानी लग जाएगा। अगर आप सभी चीज़ों को एक कप या कटोरी से नाप करके लेंगे तो आपका बैटर एकदम परफेक्ट बन करके तैयार होगा। तो बैटर को हम साइड में रखेंगे दो मिनट के लिए। अब यहाँ पर हम एक अलग बाउल में दो चम्मच बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, एक बड़े चम्मच बारीक कटी हुई प्याज और यहाँ पर मैंने एक गाजर को कद्दूकस करके लिया है। तो मैंने यहाँ पर मोटे वाली जाली से गाजर को कद्दूकस किया है। गाजर को हम डालेंगे और चटपटा टेस्ट के लिए मैंने यहाँ पर एक बड़े चम्मच कच्चे आम को कद्दूकस करके लिया है। आप चाहें तो अगर आपके पास आम ना हो तो आप इसकी जगह पर आप इसमें आधा चम्मच आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। और इसमें मैंने थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, एक हरी मिर्ची को मैंने यहाँ पर बारीक काट करके डाला है और इसमें हम एक चौथाई चम्मच काला नमक डालेंगे। तो यहाँ पर आपको सादा नमक नहीं डालना है, सिर्फ एक चौथाई चम्मच काला नमक डालना है। नमक आप तभी डालें जब आपको नाश्ता बनाना हो, नहीं तो नमक डालने से सब्जियां जो है पानी छोड़ने लगती हैं। यहाँ पर मैं इसमें टमाटर डालना भूल गई थी, तो आप सब्जियों के साथ ही टमाटर को भी डाल दें। तो यहाँ पर मैंने ये एक बड़े चम्मच टमाटर को छोटे टुकड़ों में काट करके लिया है और बीज को मैंने हटा दिया है, बीज का इस्तेमाल मैंने इसमें नहीं किया है। पर मैंने सभी सब्जियों को अच्छे से मिला लिया है, तो इसको साइड में रखेंगे और हमारा बैटर भी अच्छे से सेट हो गया है। तो बैटर की कंसिस्टेंसी मैं आपको फिर से दिखा देती हूँ, आपको इसको इतना पतला रखना है।
और अब इसमें हम थोड़ा सा हम नमक डालेंगे। तो नमक मैंने अभी इसमें नहीं डाला था, तो इसलिए हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा इसमें हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और सभी चीज़ों को अच्छे से हम मिला लेंगे। पर मैंने सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लिया है, हमारा बैटर बन करके तैयार है। तो एक बार मैं आपको कलछुली से दिखा देती हूँ कि आपको इसको कितना गाढ़ा रखना है। तो यहाँ पर देखिए बैटर को आपको इतना गाढ़ा यानी इतना पतला आपको रखना है, पानी जैसा पतला भी नहीं होना चाहिए और ना ही ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए। तुम्हारा बैटर बन करके तैयार है। तो फटाफट हम नाश्ता बना लेते हैं। तो गैस पर एक पैन रखेंगे गर्म होने के लिए और पैन में हम अच्छे से हम तेल लगा लेंगे। तो आपको यहाँ पर लगभग आधा चम्मच तेल लगेगा, ज़्यादा तेल लगाने की आपको ज़रूरत नहीं है। और पैन को हम मीडियम गर्म कर लेंगे। तो पैन जब मीडियम गर्म हो जाए तो इस तरीके से बैटर को कलछुली से चलाते हुए हम एक कलछुली भर करके हम बैटर लेंगे। तो यहाँ पर एक से डेढ़ कलछुली हम बैटर को हम पैन में डालेंगे और पैन को थोड़ा सा इस तरीके से हम हिला देंगे। बैटर जो है अच्छे से एक बराबर चारों तरफ फैल जाए। तो यहाँ पर मैंने इसको अच्छे से फैला लिया है। अब हम फटाफट इसके ऊपर हम सब्जियाँ हम लगा देंगे। गैस की फ्लेम को हम लो रखेंगे। जब बैटर ऊपर से गीला रहे तभी आप सब्जियाँ लगाएं, तब सब्जियाँ जो है इसमें अच्छे से चिपक जाएंगी। तो चम्मच से अच्छे से नहीं बनेगा। हाथों से इस तरीके से हम सब्जियों को चारों तरफ इसके ऊपर डाल देंगे और इसको हम ढक देंगे और लो फ्लेम पर इसको हम दो मिनट तक सेक लेंगे। फिर आप इसको तब तक सेकें जब तक कि ये ऊपर से ड्राई ना हो जाए। तो यहाँ पर देखिए ऊपर से अच्छे से ये ड्राई हो गया है। तो अब इसके ऊपर थोड़ा सा हम तेल लगा लेंगे। आप चाहें तो बिना तेल के भी आप इस नाश्ते को बना सकते हैं। तेल लगाने के बाद इसको हम पलट देंगे और दूसरी साइड भी इसको हम एक से डेढ़ मिनट के लिए सेक लेंगे। यहाँ पर देखिए एक से डेढ़ मिनट हो गए हैं, दूसरी साइड से भी हमारा नाश्ता अच्छे से सिक गया है। तो इसको हम पलट देंगे और इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरीके से हम सारे नाश्ते को बना करके तैयार कर लेंगे। आप इसे बच्चों के टिफ़िन के लिए सुबह के नाश्ते में या फिर आप इसे शाम को डिनर के समय भी आप बना सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको एक और बना करके दिखा देती हूँ। तो पैन में मैंने हल्का सा तेल लगा लिया है और एक से दो कलछुली मैंने बैटर को डाला है। बैटर को मैंने अच्छे से फैला लिया है। फिर इसके ऊपर हम सब्जियाँ हम डाल देंगे। को हम कवर करके लो फ्लेम पर तब तक सेकेंगे जब तक कि ये ऊपर से ड्राई ना हो जाए। तो यहाँ पर देखिए ऊपर से ये ड्राई हो गया है। तो इसके ऊपर हल्का सा तेल लगा लेंगे और इसको हम पलट करके दूसरी साइड से भी हम एक से डेढ़ मिनट के लिए हम हल्का सा सेक लेंगे। ये अच्छे से सिक जाए, ऊपर से ड्राई हो जाए तभी आप इसको पलटें। अगर इस तरीके से हल्का सा पैन में चिपका है तो आप आराम से इसको छुड़ा लें। तो यहाँ पर देखिए दूसरी साइड से भी मैंने इसको पलट करके सेक लिया है बढ़िया से। तो यहाँ पर हमारा दूसरा चीला भी बन करके तैयार है। ऐसे ही हम सारे चीले बना करके तैयार कर लेंगे। इसे दही, चटनी या सॉस के साथ आप इसे सर्व कर सकते हैं। आप इसे बच्चों के टिफ़िन में दीजिए या सुबह के नाश्ते में या शाम की छोटी मोटी भूख हो तो आप फटाफट इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं।
तो यहाँ पर मैंने इसको सॉस के साथ सर्व किया है। यहाँ पर मैं आपको एक तोड़ के दिखाती हूँ कितने सॉफ्ट और नरम ये बनकर के तैयार हुए हैं। तो I hope friends आपको आज की ये नाश्ते की रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो फ्रेंड्स तो प्लीज़ इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो कल मिलते हैं किसी और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.